वंदे मातरम विद्यार्थियों और किसी भी कंपटीशन की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स या अभ्यर्थियों, आज से मैं एक नई श्रृंखला शुरू कर रहा हूँ जिसमें NCERT की जो भी पाठ्य पुस्तक है कक्षा 11 की राजनीति विज्ञान की, उसका पूरा सार संग्रह यानी NCERT की बुक का जो पूरा सारांश है वो मैं आपको एक एक पार्ट के वीडियो के रूप में प्रस्तुत करूंगा। ये जो श्रृंखला है वो किसी भी कंपटीशन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जैसा कि आपको जान विदित होगा कि जितने भी कंपटीशन होते हैं उनमें NCERT की जो बुक्स है वो आधार या बेस के रूप में मानी जाती है और उसमें भी राजनीति विज्ञान या Political Science की जो बुक है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। कई प्रश्न हर कंपटीशन में rbse से या यूपीएससी से संबंधित जितने भी कंपटीशन होते हैं उनमें NCERT किताबों का बहुत वेटेज होता है और प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आज से राजनीति विज्ञान की कक्षा 11 की जो दो पाठ्य पुस्तकें हैं, पहली जो पुस्तक है भारत का संविधान सिद्धांत एवं व्यवहार और दूसरी पुस्तक है राजनीतिक सिद्धांत। तो आज मैं जो दूसरी पुस्तक राजनीतिक सिद्धांत है उसका अध्ययन करवाऊंगा। उस, इस श्रृंखला में मैं सबसे पहले तो पाठ से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को बताऊंगा। उसके बाद में उस पाठ से संबंधित जितने भी प्रश्न बन रहे हैं या जितने भी संभावित प्रश्न अवसद या मल्टीपल चॉइस के रूप में पूछे जा सकते हैं या परिभाषा के रूप में या छोटे जो वन लाइनर प्रश्न होते हैं उन सभी को बताने का प्रयास करूंगा। तो ये वीडियो कक्षा 11 के स्टूडेंट्स के लिए और उसके साथ ही विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी करने वाले जो भी अभ्यर्थी हैं उन सभी के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे जो पहला पार्ट है राजनीतिक सिद्धांत एक परिचय, इस पार्ट को आज से शुरू करते हैं। तो इस पार्ट में सबसे जो पाठ्यपुस्तक का नाम है या पाठ्यपुस्तक का जो पहला पार्ट है राजनीतिक सिद्धांत एक परिचय, उसमें मैं आज शुरू कर रहा हूँ अभी। तो पहला पॉइंट है कि आधुनिक काल में सबसे पहले रूसो ने सिद्ध किया कि मान स्वतंत्रता मानव मात्र का मौलिक अधिकार है। कार्ल मार्क्स ने तर्क दिया कि समानता भी उतनी ही निर्णायक होती है जितनी कि स्वतंत्रता। भारतीय संविधान के अधिकार वाले अध्याय में किसी भी रूप में छुआछूत का निषेध किया गया है और गांधी जी के सिद्धांतों को नीति निर्देशक तत्वों में शामिल किया गया है। तो इस तरह से ये जो पहला पॉइंट है इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट दो तीन कथन आगे। सबसे पहले तो रूसो का है कि रूसो ने सबसे पहले बताया था कि स्वतंत्रता मानव मात्र का मौलिक अधिकार है। और कार्ल मार्क्स, आपको पता होगा कार्ल मार्क्स की जो प्रसिद्ध पुस्तक है दास कैपिटल और मार्क्सवादी विचारधारा से संबंधित जो कार्ल मार्क्स है, उन्होंने तर्क दिया था कि समानता भी उतनी ही निर्णायक है, उतनी ही महत्वपूर्ण है जितनी की स्वतंत्रता। इसके अलावा जो नीति निर्देशक तत्व है भारतीय संविधान के जब अध्ययन करेंगे तो उसमें विस्तार से मैं आपको बता दूंगा। तो उसमें भी गांधी जी के जो भी सिद्धांत थे उनको किस न किस रूप में इसमें शामिल किया गया है।
नेक्स्ट जो टॉपिक है, प्राचीन काल में एथेंस नगर में सुकरात को सर्वाधिक विवेकशील व्यक्ति कहा जाता था। आपको पता होगा कि प्राचीन काल में यूनान का जो बहुत प्रसिद्ध शहर था एथेंस, जहाँ सुकरात नाम के जो व्यक्ति रहते थे, उनके बारे में कहा जाता है कि बहुत विवेकशील व्यक्ति थे और वह समाज, धर्म और राजनीति के बारे में प्रचलित मान्यताओं को सवालों के कटघरे में खड़ा करने और चुनौती देने के लिए प्रसिद्ध थे। और इसीलिए यानी उस समय की जो तत्कालीन मान्यताएं थी उन पर सवाल उठाने के कारण एथेंस के शासकों द्वारा सुकरात को मृत्युदंड दिया गया था। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण है और ख़ास करके जो नगर है उसका नाम और सुकरात का नाम ये महत्वपूर्ण है। इसके अलावा नेक्स्ट जो टॉपिक है कि सुकरात के शिष्य प्लेटो, सुकरात के जो शिष्य प्लेटो थे उन्होंने उनकी जीवनी और विचारों के बारे में विस्तार से लिखा और प्लेटो की एक जो प्रसिद्ध पुस्तक है द रिपब्लिक, उसमें सुकरात के नाम से एक चरित्र गढ़ा और उनके माध्यम से इस सवाल की जांच पड़ताल की कि न्याय क्या है। यानी प्लेटो का जो न्याय सिद्धांत है आपको पता होगा बहुत फेमस है। अगर आप दर्शन शास्त्र पढ़ेंगे तो उसमें प्लेटो को आपको पढ़ना ही पड़ेगा। इसके अलावा राजनीति विज्ञान में भी प्लेटो के दर्शन को आपको पढ़ना पड़ता है। तो जो द रिपब्लिक जो पुस्तक थी ये प्लेटो ने लिखी थी और इस पुस्तक में सुकरात और सेफलस के बीच में जो संवाद है उससे ये पुस्तक आरंभ होती है। तो इस तरह से ये तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी इस पार्ट से संबंधित। अब जो वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर या वन लाइनर प्रश्न जो भी इस पार्ट से संबंधित है या संभावित किसी भी कंपटीशन में पूछे जा सकते हैं या अब तक कई कंपटीशन में पूछे गए हैं, उनको मैं समावेश करने का प्रयास कर रहा हूँ। तो पहला जो प्रश्न है कि आधुनिक काल में सबसे अधिक सबसे पहले किसने सिद्ध किया कि स्वतंत्रता मानव मात्र का मौलिक अधिकार है? तो इसका सही आंसर है रूसो। जैसा कि आपने अभी कुछ जो पिछले जो पेज थे उनमें देखा था कि रूसो ने सबसे पहले बताया था कि स्वतंत्रता है मानव मात्र का मौलिक अधिकार है। नेक्स्ट जो है कि समानता भी उतनी ही निर्णायक होती है जितनी कि स्वतंत्रता। ये तर्क किसका है? ये भी कथन अभी कुछ समय मतलब अभी जस्ट कुछ मिनट पहले ही मैंने बताया था, तो आपको याद आ गया होगा। इसका सही आंसर है कार्ल मार्क्स का। स्वतंत्रता भी उतनी निर्णायक होती है जितनी कि समानता भी उतनी निर्णायक होती है जितनी कि स्वतंत्रता। तो ये तर्क है कार्ल मार्क्स का। नेक्स्ट जो टॉपिक है, प्रश्न है कि सुकरात का शिष्य था, यानी सुकरात के शिष्य का नाम बताना है। तो वैसे आपको याद होगा अभी मैंने इसको जिक्र किया था, तो इसका सही आंसर है प्लेटो। सुकरात का जो शिष्य था प्लेटो, जिसकी प्रसिद्ध पुस्तक थी रिपब्लिक। ये प्रश्न, कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है और रिपीट भी हो सकते हैं, तो रिपीट होने से आपका रिवीजन हो जाएगा, आपको अच्छी तरह से याद रह जाएंगे। तो नेक्स्ट प्रश्न है, प्राचीन समय में किस नगर में सुकरात को सर्वाधिक विवेकशील व्यक्ति कहा जाता था? जैसा कि मैंने बताया था सुकरात के बारे में कि प्राचीन नगर था, तो प्राचीन नगर कौन सा था? सही आंसर है इसका एथेंस नगर। यूनान का जो एथेंस नगर था उसमें सुकरात नाम जो विद्वान रहते थे उनके बारे में ये था। नेक्स्ट है, आधुनिक राजनीति का जन्मदाता माना जाता है, यानी आधुनिक राजनीति का जन्मदाता किसको माना जाता है? तो इसका सही आंसर है अरस्तु को।
नेक्स्ट है, जो विषय राज्य और सरकार की जानकारी हमें कराता है उसे क्या कहते हैं? यानी ऐसा विषय जो राज्य और सरकार के बारे में हमें जानकारी देता है उस विषय को क्या कहते हैं? तो उस विषय को राजनीतिक सिद्धांत कहते हैं। नेक्स्ट है, राजनीति की जो पुस्तक पॉलिटिक्स है इसकी रचना किसने की थी? राजनीति काफ़ी फेमस पुस्तक है पॉलिटिक्स, इसकी रचना किसने की थी? तो इसकी रचना अरस्तु ने की थी। जैसे कि अभी मैंने बताया पिछले में कि अरस्तु को राजनीति विज्ञान का जनक कहा जाता है। आपको अरस्तु की पुस्तक भी याद करनी है और प्लेटो को भी। प्लेटो की जो पुस्तक थी वो द रिपब्लिक थी और अरस्तु की जो पुस्तक थी वो द पॉलिटिक्स थी। नेक्स्ट है, ऑस्टिनियन संप्रभु क्या है? ऑस्टिनियन संप्रभु क्या है? तो इसका आंसर है विधिक सत्ता का अंतिम स्रोत है जो ऑस्टिनियन संप्रभु है। नेक्स्ट जो प्रश्न है कि महात्मा गांधी की पुस्तक का नाम क्या है? यानी राजनीतिक सिद्धांत से संबंधित जो ऐतिहासिक पुस्तक है उसका नाम बताना आपको। तो महात्मा गांधी की पुस्तक का नाम है हिंद स्वराज। पुस्तक का नाम है हिंद स्वराज। नेक्स्ट है, आधुनिक काल में सबसे पहले किस विचारक ने यह सिद्ध किया कि स्वतंत्रता मानव मात्र का मौलिक अधिकार है? ये प्रश्न वैसे रिपीट है, लेकिन एक दो बार रिपीट हो जाएगा तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो इसका आंसर है रूसो का। यानी रूसो ने ये विचार दिया था कि स्वतंत्रता मानव मात्र का मौलिक अधिकार है। नेक्स्ट है, द रिपब्लिक पुस्तक के लेखक कौन है? जैसे मैंने बता दिया आपको, आपको याद होगा, प्लेटो। नेक्स्ट है, राजनीति ने हमें सांप की कुंडली की तरह जकड़ रखा है, ये कथन किसका है? बहुत ही फेमस कथन है और एक भारतीय महान भारतीय है उनके उनका ये कथन है और राजनीति से संबंधित ये कथन है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। कक्षा 11 की जो विभिन्न परीक्षा उसमें पूछा जाता है और कई कंपटीशन में भी पूछा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि राजनीति ने हमें सांप की कुंडली की तरह जकड़ रखा है, कथन किसका है? तो ये कथन है महात्मा गांधी का। आपको अच्छी तरह से इसको याद रखना है। महात्मा गांधी जी ने कहा था कि राजनीति ने हमें सांप की कुंडली की तरह जकड़ रखा है। नेक्स्ट जो प्रश्न है कि हमारी आर्थिक, विदेशी और शिक्षा नीतियों का निर्धारण किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है? यानी हमारी जो आर्थिक नीतियाँ हैं, विदेश से संबंधित जो भी नीतियाँ हैं, शिक्षा नीतियाँ हैं, उसका निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? तो सरकार द्वारा। यानी जो विदेश नीति है, आर्थिक नीति क्या होगी, जैसे एलपीजी की जो शुरुआत हुई थी, निजीकरण है या वैश्वीकरण है, ग्लोबलाइजेशन वगैरह है, तो वो सारा किस पे निर्भर करता है? सरकार द्वारा ये नीतियाँ निर्धारित की जाती है। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता भी उतनी ही निर्णायक होती है जितनी कि समानता भी उतनी ही निर्णायक होती है जितनी स्वतंत्रता। ये प्रश्न भी दो बार पहले आ चुका है या रिपीट मैंने अभी इसी वीडियो में किया है, तो आपको याद होगा, ये कार्ल मार्क्स का कथन है। नेक्स्ट प्रश्न है कि राजनीति के अंतर्गत किन घटनाओं को लिया जाता है? तो आपको थोड़ा सा सोचना है कि राजनीति के अंतर्गत कौन सी घटना आएगी, तो जो राजनीतिक घटनाएं होंगी वही राजनीति के अंदर आएगी। नेक्स्ट है, इंटरनेट का प्रयोग करने वालों को क्या कहा जाता है? ये भी एक फेमस शब्द है काफ़ी चर्चित शब्द है, इंटरनेट का प्रयोग करने वालों को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है नेटिजन, यानी जो नेट का प्रयोग करने वाले हैं उनको नेटिजन कहा जाता है। ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है, खासकर ग्यारह कक्षा ग्यारह में भी पूछा जाता है और कंपटीशन की दृष्टि से भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट है, राजतंत्र और लोकतंत्र में कौन सा तंत्र बेहतर है की विवेचना किसने की थी? यानी कि राजतंत्र जो पहले होता था अब लोकतंत्र वर्तमान में है, तो कौन सा तंत्र बेहतर है, इसकी विवेचना किसने की है? तो अरस्तु ने, यानी सर्वप्रथम अरस्तु ने दोनों में तुलना करके बताया था कि कौन सा तंत्र बेहतर है। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता मानव का मौलिक अधिकार है को सबसे पहले किसने सिद्ध किया? तो इसका भी आंसर है रूसो, ये भी रिपीट हो चुका है। अनुसूचित जातियों को विशेष संरक्षण मिलना चाहिए, ये कथन किसका है? यानी भारतीय जो भी विद्वान है या भारतीय जो भी महापुरुष हैं उनसे संबंधित ये कथन है कि अनुसूचित जातियों को विशेष संरक्षण मिलना चाहिए, यानी सर्वप्रथम ये मांग किसने की थी? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का ये कथन है। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता भी उतनी निर्णायक होती है जितनी कि समानता, ये प्रश्न रिपीट हो रहा है, थोड़ा इंपॉर्टेंट इसलिए बार बार आ रहा है। समानता उतनी भी निर्णायक होती है जितनी कि स्वतंत्रता, तो ये कथन मार्क्स का है, कार्ल मार्क्स भी कह सकते हैं। नेक्स्ट है, राजनीति का सकारात्मक रूप क्या है? अब हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, सकारात्मक और नकारात्मक। तो राजनीति का सकारात्मक रूप क्या है? तो राजनीति का सकारात्मक रूप जनसेवा और समाज में सुधारों के कार्य करना है। यानी सकारात्मक रूप से राजनीति का जो भी मेन मकसद है वो है जनसेवा करना और समाज में सुधार के जो भी काम करना। नेक्स्ट है, राजनीति का नकारात्मक रूप क्या है? तो जब सकारात्मक की बात आई तो नकारात्मक भी होगा। तो नकारात्मक रूप ये है कि राजनीति का नकारात्मक रूप दांव पेचों द्वारा अपनी ज़रूरतों और महत्वाकांक्षाओं को पूरा करना, यानी ये केन प्रकरण किसी तरीके से अपने जो भी जरूरत है या महत्वाकांक्षा है उनको पूरा करना, जनहित को ध्यान में नहीं रखना, ये इसका नकारात्मक या नेगेटिव रूप हो गया। जबकि सकारात्मक रूप ये हो गया कि जनसेवा करना, समाज का सुधार करना। तो आजकल जो राजनीति में है सकारात्मक जगह नकारात्मक रूप काफ़ी मात्रा में देखने को मिलता है। यानी कई जो दलों के जो भी सदस्य होते हैं या नेता होते हैं वो ये प्रकरण कैसे भी करके सत्ता में बनने रहने का प्रयास करते हैं और दल बदल जैसी गतिविधियां भी करते हैं, जिसके बारे में कुछ समय पूर्व दल बदल कानून भी लाया गया था। तो ये नकारात्मक रूप हो गया। नेक्स्ट है, राजनीति से जुड़े लोग किस प्रकार के दांव पे चलाते हैं? तो आप ऐसे वर्तमान में देखें जाए तो आपको पता चल जाएगा कि राजनीति के जो दांव पेच में दल बदल, जैसे कि मैंने अभी जिक्र किया कि लोग अपना लालच दे करके या देख रहे हैं कि इस दल की सरकार बन रही है तो अपनी पार्टी बदल करके दूसरे दल में शामिल हो जाते हैं, झूठे वायदे करके इलेक्शन में खड़े होकर के वायदे कर देते हैं और बढ़ चढ़ करके दावे करते हैं और ऐसे ऐसे दावे करते हैं कि जो पूरे नहीं हो सकते। तो इस तरह से ये दांव पेच है राजनीति में चलते रहते हैं। हालांकि जनता अब जागरूक हो चुकी है, फिर भी ये राजनीति के दांव पेच है वो चलते रहते हैं। नेक्स्ट है, आधुनिक लेखकों ने राजनीति को किस रूप में देखा है?
प्रश्न है कि आधुनिक लेखकों ने राजनीति को किस रूप में देखा है? तो इसका आंसर है कि आधुनिक लेखकों ने राजनीति को शक्ति के लिए संघर्ष के रूप में देखा है। यानी आज की तारीख में राजनीति है वो एक शक्ति है और उसके लिए जो भी संघर्ष है वो राजनीति है, यानी जो शक्ति को प्राप्त करने का संघर्ष है वही एक राजनीति है। तो आधुनिक लेखकों ने इसको इस तरह से परिभाषित किया है। नेक्स्ट प्रश्न है कि राजनीतिक सिद्धांत किस तरह के मूल्यों के बारे में सुव्यवस्थित रूप से विचार करता है? यानी राजनीतिक सिद्धांत के अंतर्गत अपने किन मूल्यों के बारे में अपने विचार करते हैं? तो उसका आंसर है कि राजनीतिक सिद्धांत स्वतंत्रता, समानता और न्याय, जो कि लोकतंत्र के मुख्य जो बिंदु है उनके बारे में विचार करता है। राजनीतिक सिद्धांत के अंतर्गत अपन स्वतंत्रता, समानता और न्याय के बारे में पढ़ते हैं। नेक्स्ट है, गांधी जी ने स्वराज शब्द की व्याख्या किस पुस्तक में की थी? तो इसका सही आंसर है हिंद स्वराज नामक पुस्तक में। यानी गांधी जी ने स्वराज शब्द की व्याख्या है वो हिंद स्वराज नामक पुस्तक में की थी। नेक्स्ट प्रश्न है कि अस्पृश्यता या छुआछूत का अंत भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? यानी अस्पृश्यता निवारण से संबंधित जो भी अनुच्छेद है वो कौन सा है? तो इसका सही आंसर है अनुच्छेद सत्रह में। तो अनुच्छेद सत्रह में जो ये जिक्र किया गया है अस्पृश्यता को गैरकानूनी घोषित किया गया। जैसे पहले जो पाठ्य पुस्तक आती उसके पीछे लिखा भी होता था कि अस्पृश्यता अवैधानिक है, कानून के विरुद्ध में है, गैर जो मानवीय मूल्यों के खिलाफ में है। तो इस तरह से ये अनुच्छेद सत्रह को आपको याद रखना है, अस्पृश्यता से संबंधित है। नेक्स्ट है इंटरनेट का प्रयोग करने वाले क्या कहा जाता है, ये रिपीट हो गया, नेटिजन इसका आंसर है। नेक्स्ट है कि राजनीतिक सिद्धांत का उद्देश्य क्या है? तो राजनीतिक सिद्धांत का उद्देश्य है वो नागरिकों को राजनीतिक प्रश्नों के बारे में तर्कसंगत ढंग से सोचने और राजनीतिक घटनाओं को सही तरीके से आंकने का प्रशिक्षण देना। यानी राजनीतिक सिद्धांतों के द्वारा अपन हम लोग राजनीतिक घटनाओं के बारे में सोच सकते हैं, उनके बारे में तर्कपूर्ण विश्लेषण कर सकते हैं और उनका आंक सकते हैं कि उनका आकलन किस तरह से किया जाए। ये सारे जो बातें हैं वो राजनीतिक सिद्धांत के अंतर्गत आती है। राजनीति को एक प्रकार की जनसेवा बताने वाले लोग कौन से हैं? यानी ऐसे कौन से लोग हैं जो राजनीति को जनसेवा बताते हैं? तो आप अगर वर्तमान परिप्रेक्ष्य में देखें तो आपको पता चल जाएगा कि जो राजनेता, जो भी किसी भी पार्टी से चुनाव लड़ने वाले होते हैं, राजनेता चुनाव लड़ने वाले और राजनीतिक पदाधिकारी, यानी किसी भी पार्टी से जुड़े लोग हैं, वो राजनीति को एक जनसेवा बताते हैं। अब इसमें हकीकत कितनी है या सकारात्मक नकारात्मक रूप में आपने देखा कि राजनीति के क्या रूप है, तो आप खुद डिसाइड कर सकते हैं। लेकिन वो अपने आप को जनसेवक बनाते बताते हैं। जो भी राजनेता होते हैं उनका जो भी आप कहीं भाषण सुनेंगे तो उनका पहला जो कथन ये होता है कि हम जनसेवक है, जनता के सेवक है। कितनी सेवा करते हैं ये आप खुद डिसाइड करें। सरकार की नीतियाँ लोगों की कैसे सहायता कर सकती है?
तो इसका आंसर है कि सरकारें, जैसे पिछले जो बिंदु थे उसमें भी बताया था कि सरकारें आर्थिक, विदेश और शिक्षा नीतियों के माध्यम से लोगों के जीवन को उन्नत करने में सहायता करती है। यानी किसी भी देश की जो आर्थिक नीति है, विदेश नीति है और शिक्षा से संबंधित नीतियों का जो निर्धारण है वो सरकार के द्वारा होता है। तो इस तरह से सरकार इन नीतियों के माध्यम से लोगों के जीवन को उन्नत करने का प्रयास कर सकती है, उनमें सहायता कर सकती है। तो इस तरह से ये राजनीति विज्ञान कक्षा 11 की जो पाठ्यपुस्तक थी राजनीतिक सिद्धांत, उसके जो पहला पाठ था राजनीतिक सिद्धांत एक परिचय, इसका जो सार संग्रह है वो पूरा होता है। इस तरह से मैंने कक्षा 12 के जितने भी पाठ है राजनीति विज्ञान के, उन सभी पाठों के शॉर्ट वीडियो है, क्विक रिवीजन के जो वीडियो है वो इस चैनल पे पहले ही अपलोड किए हैं, आप वहाँ जाकर के उनको चेक कर सकते हैं। और इसी तरह से राजनीति विज्ञान कक्षा 11 के जितने भी शेष पाठों के जो भी वीडियो है मैं जल्दी इस चैनल पे अपलोड करूँगा, तो आप उन वीडियो को देखें और किसी भी कंपटीशन की तैयारी के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो इस तरह से आप इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें अगर आपको पसंद आए, और अपने साथियों को भी जो भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनको भी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उनका भी फ़ायदा हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।